हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग data structure पढ़ रहे हैं। तो data structure में यार ना हम लोगों ने बहुत कुछ सीखा था। तो अगर आपने ये सारी चीज़ें नहीं सीखी हैं तो आप मेरे चैनल पर आओ और ये data structure and algorithm using C 2020 ये वाली प्लेलिस्ट को आप एक्सेस करो यार। ओके, अगर अभी तक आपने एक्सेस नहीं किया है तो, जिसमें हमने बहुत कुछ सीखा है, राइट। तो अभी हम बात करते हैं, हम लोग आज पढ़ने वाले हैं Double Ended Queue या DEQueue, है ना। हम लोगों ने जब क्यू को पढ़ा था तो वहाँ पर हमने इन क्यू या DEQueue दो ऑपरेशन देखे थे, तो वो वाला DEQueue यहाँ पर नहीं है। हम Double Ended Queue पढ़ने वाले हैं, जो क्यू का ही कुछ एक स्पेशल होता है। और Double Ended Queue में डी ई को लिया गया है और क्यू में से क्यू को लिया गया है, तो इसे हम DEQueue भी बोलते हैं शॉर्ट में। ओके, तो आज हम इसको इसको सीखने वाले हैं। तो चलिए इसको समझते हैं कि ये डिफरेंट कैसे है। तो देखिए, नॉर्मली जो हम लोग क्यू पढ़ते हैं तो हम लोगों को पता है कि क्यू के दो एंड होते हैं, फ्रंट एंड रेयर। तो हम हमेशा क्या करते हैं, फ्रंट में डिलीशन करते हैं और रेयर में क्या करते हैं, इंसर्शन करते हैं। तो फ्रंट में डिलीशन एंड रेयर में इंसर्शन, ये चीज़ें हमको पता है। लेकिन जो Double Ended Queue होता है, हम फ्रंट पे इंसर्शन एंड डिलीशन परफॉर्म कर सकते हैं और रेयर पर भी इंसर्शन एंड डिलीशन परफॉर्म कर सकते हैं। इसका मतलब कि जो DEQueue होता है उसके दोनों एंड पर, फ्रंट एंड रियर पर हम इंसर्शन एंड डिलीशन परफॉर्म कर सकते हैं। अभी तक हमने देखा था कि हम एक एंड पर इंसर्शन कर रहे हैं तो एक एंड पर डिलीशन कर रहे हैं, लेकिन Double Ended Queue में क्या होगा कि इंसर्शन एंड डिलीशन दोनों ही एंड पर अलाउड हैं, है ना। तो अगर इस वाले डायग्राम को आप देखें तो यहाँ पर हमने आपको शो भी किया है कि अगर आप इधर से चाहें तो फ्रंट पर इंसर्ट कर सकते हैं और फ्रंट से डिलीट कर सकते हैं। उसी तरह से रेयर में भी हमने दिखाया कि आप चाहें तो फ्रंट से इस तरह से डिलीट कर सकते हैं, सॉरी रेयर में आप इस तरह से डिलीट कर सकते हैं एंड रेयर में आप इंसर्ट भी कर सकते हैं। तो दोनों एंड पर होता है इंसर्शन एंड डिलीशन। तो ये इसको स्पेशल बना देता है। कैसे? देखिए, जब आप Double Ended Queue को इम्प्लीमेंट करते हैं तो आप इसको एज अ स्टैक या एज अ क्यू यूज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए, अगर हमारे पास जो स्टैक होता है उसमें हमें पता है कि जो हमारा स्टैक होता है उसमें हम हमेशा इंसर्शन एंड डिलीशन टॉप पर करते हैं, है ना। तो अगर DEQueue में एक एंड पर अगर हम लोग इंसर्शन या डिलीशन को करें, दूसरे एंड पर ना करें, एक एंड पर करें, किसी भी एक एंड पर करें, तो वो वहीं पर इंसर्ट हो रहा है, वहीं पर डिलीट हो रहा है। तो इस DEQueue को हम एज अ स्टैक यूज कर सकते हैं, है ना।
और अगर हम इसी चीज़ को एक एंड पर इंसर्शन करें और दूसरे एंड पर डिलीशन करें, है ना, या दूसरे एंड पर इंसर्शन करें और दूसरे अपोजिट वाले एंड पर डिलीशन करें, तो इसको हम लोग एज अ क्यू यूज कर सकते हैं। यानी कि अगर हम डी क्यू को कुछ स्पेशल तरीके से इम्प्लीमेंट कर दें तो हम उसको as a stack, as a queue use कर सकते हैं, है ना। तो फिलहाल हमें पता चला यार कि जो हमारा डी क्यू होता है उसके दोनों एंड पर हम लोग इंसर्शन एंड डिलीशन को परफॉर्म कर सकते हैं, है ना। अब अगर हम इंसर्शन या डिलीशन की बात कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए अगर मैं एक एंड पर इंसर्शन को ना करूं, हमने कहा कि हम फ्रंट लेट से हम फ्रंट पर सिर्फ और सिर्फ डिलीशन करें और रेयर पर इंसर्शन एंड डिलीशन दोनों करें, तो हमने एक एंड पर इंसर्शन को रोक दिया है, इनपुट को रोक दिया है, तो इस केस में ये कहलाता है, क्या कहलाता है, इनपुट रिस्ट्रिक्टेड डी क्यू, है ना, input restricted doubly ended queue, क्योंकि आपने एक एंड पर इनपुट को रोक दिया है। इनपुट को रोकना मतलब इस तरह से प्रोग्राम करना, इंप्लीमेंट करना कि आप वो ऑप्शन ही ना दो एक एंड पर इनपुट करने के लिए, एक एंड पर इंसर्ट करने के लिए, है ना। तो उसे हम बोलेंगे इनपुट रिस्ट्रिक्टेड डी क्यू या input restricted doubly ended queue. उसी तरह से अगर हम डिलीशन की बात कर रहे हैं, दोनों में से एक एंड पर, किसी भी एंड पर अगर हम लोग डिलीशन को रोक दें, हम कुछ इस तरह से इंप्लीमेंटेशन करें कि जो यूजर है वो एक ही एंड से डिलीट कर पाए, तो उसे हम बोलेंगे क्या, आउटपुट रिस्ट्रिक्टेड क्यू, है ना। जैसे इंसर्शन में हम लोग बोलते थे input restricted doubly ended queue, उसी तरह से हम क्या बोलेंगे, output restricted doubly ended queue. तो अगर इंसर्शन या डिलीशन की बात करें तो इनपुट रिस्ट्रिक्टेड या आउटपुट रिस्ट्रिक्टेड भी Double Ended Queue हो सकता है, लेकिन अगर हम दोनों एंड पर इंसर्शन डिलीशन को परफॉर्म करेंगे तो वो नॉर्मल एक डी क्यू होगा। अब हम बात करते हैं कि डी क्यू को हम लोग किस तरह से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। जैसे आपने देखा था जब हम लोगों ने सर्कुलर क्यू पढ़ा था, जब हम लोगों ने सर्कुलर क्यू पढ़ा था तो उसको इंप्लीमेंट किया था अरे का यूज करके, है ना। अगर आपको याद है तो क्या होता था, जब हमारा रेयर लास्ट वाले नोड को पॉइंट कर, लास्ट वाले को मतलब लास्ट वाले बॉक्स का इंडेक्स होता था, तो अगर, अगर, अगर बिगिनिंग में कोई खाली जगह होती है तो हम लोग अपने रेयर को क्या कर देते थे, जीरो सेट कर देते थे। तो इस तरह से घूम करके यहाँ से फिलिंग स्टार्ट कर देता था, है ना। तो वो एक सर्कुलर अरे बना रहा था, है ना। और उसको जब हम लोग इंप्लीमेंट कर रहे थे तो उसको हम लोग क्या बोल रहे थे, सर्कुलर क्यू बोल रहे थे, है ना। तो सर्कुलर अरे का यूज करके हम लोग Double Ended Queue को भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं, है ना।
तो इसको किस तरह से करेंगे चलिए उसको हम लोग समझते हैं। तो जैसे अगर हम लोग, हम लोगों, हम लोग देखिए पहले हम लोग पढ़ चुके हैं, ओके। अगर आपने नहीं देखा है वीडियोस तो मैं आपको बता दूं कि सर्कुलर क्यू को देखिए हमने इम्प्लीमेंट करना सिखाया था आपको अरे का यूज करके, ओके। और उसके बाद डायनेमिक अरे का भी यूज करके हमने आपको बताया था, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम लोग देखते हैं कि देखिए जो हमारा अरे होता है वो एक, एक तो लीनियर हो जाता है जिसमें हम लोग इंसर्ट वैल्यू को करते हैं। एक होता है सर्कुलर अरे। सर्कुलर अरे मतलब यार कि अगर आप लास्ट वाले बॉक्स में वैल्यू को रख दिया और अगर बिगिनिंग वाले बॉक्स में खाली जगह है तो आप क्या करो, जो रेयर होता है उसको हम लोग क्या कर रहे थे, फ्रंट में ला दे रहे थे। तो इंसर्शन के टाइम पर क्या हो रहा था कि इस तरह से ना यहाँ से आने के बाद यहाँ पर इंसर्शन स्टार्ट हो जाता था। तो इस तरह से ये एक साइकिल बना दे रहा था, है ना, इसीलिए इसको हम लोग बोल रहे थे सर्कुलर क्यू, है ना। तो उसी तरह से अगर आपको Double Ended Queue को इंसर्ट करना है तो आप सर्कुलर अरे का यूज कर सकते हो, है ना। यहाँ पर देखिए हमने डायग्राम को बनाया है इस तरह से। तो अगर आपको क्या करना है, Double Ended Queue को इम्प्लीमेंट करना है तो आप सर्कुलर अरे का यूज कर सकते हो। मैं जो आपको बताने वाला हूँ Double Ended Queue को इम्प्लीमेंट करना, उसको मैं आपको बताऊंगा डबली लिंक लिस्ट का यूज करके। डबली लिंक लिस्ट, तो डबली लिंक लिस्ट का यूज करके किस तरह से Double Ended Queue को इम्प्लीमेंट करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ओके। तो अरे में सर्कुलर अरे का यूज करके किस तरह से आप Double Ended Queue को इम्प्लीमेंट करेंगे उसके बारे में हम लोग थोड़ा चलिए देख लेते हैं, है ना। तो जब हम इंसर्शन की बात करते हैं तो हम लोग फ्रंट में इंसर्ट कर सकते हैं, लास्ट में इंसर्ट कर सकते हैं और डिलीट में फ्रंट में कर सकते हैं, डिलीट लास्ट में कर सकते हैं। ये मेन चार ऑपरेशन होते हैं Double Ended Queue के, है ना। तो हम अरे, अगर आप अरे का यूज करके इंप्लीमेंट कर रहे हो यानी कि सर्कुलर अरे का, है ना, तो देखिए हमने क्या किया यहाँ पर, हमने एक लीनियर अरे बनाया है और इसी लीनियर अरे को इस तरह से हमने सर्कुलर फैशन में दिखाया है, है ना। आप समझ पा रहे हैं, देखिए वही पूरा चीज़ हमने बनाया है यहाँ पर, है ना। तो इस तरह से आप इसको इमेजिन करिए, अरे तो होता इस तरह है, आप, आप इस तरह से इमेजिन कर सकते हो, ओके। तो शुरू में हम लोग क्या करेंगे, फ्रंट एंड रेयर दोनों को माइनस वन रखेंगे। तो शुरू में हम लोग फ्रंट एंड रेयर दोनों को माइनस वन रखेंगे, है ना। अब मान लीजिए आपको इंसर्ट करना है, अब अगर आपको इंसर्ट करना है तो सबसे पहले आप अगर पहली बार जब आप इंसर्ट करेंगे तो या तो आप फ्रंट पर इंसर्ट करें, रेयर पर इंसर्ट करें, सब बात सेम है, है ना। देखिए जब भी आप इंसर्शन परफॉर्म करने वाले हैं तो सबसे पहला काम आपको ये करना पड़ेगा कि चेक करना पड़ेगा कि क्या हमारे इम्प्टी स्पेस है कि नहीं, है ना, क्योंकि अगर हमारा अरे फुल है तब तो हम उसमें इंसर्ट ही नहीं कर सकते। तो इंसर्शन में आपको ध्यान ये रखना है कि चेक करना है, हर बार चेक करना है। जब भी आप इंसर्शन परफॉर्म करेंगे तो चेक करेंगे, चाहे आप फ्रंट में इंसर्शन करें या रियर पे इंसर्शन करें, दोनों ही केस में आपको चेक करना है कि हमारा अरे फुल तो नहीं है, और अगर हमारा अरे फुल है तो हम इंसर्शन नहीं कर सकते, लेकिन अगर हमारा अरे खाली है, इम्प्टी स्पेसेस हैं, तब हम उसमें इंसर्ट करेंगे। तो चलिए फ्रंट एंड रेयर दोनों माइनस वन है शुरू में, हम इसमें पहली वैल्यू को इंसर्ट करते हैं, है ना। अब डिलीशन तो वैसे भी कर ही नहीं सकते, है ना। इसी तरह से जब हम डिलीट ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो हम चेक करेंगे कि क्या हमारा अरे में एलिमेंट है कि नहीं। अगर एलिमेंट होगा तभी तो हम डिलीट कर पाएंगे, है ना, नहीं होगा एलिमेंट तो हम कैसे डिलीट कर पाएंगे। तो हमारे पास दो फंक्शन तो ऐसे होने ही चाहिए जो चेक करेंगे कि हमारा जो ये अरे है वो फुल है कि नहीं, है ना, और एक क्या चेक करेगा कि इम्पटी है कि नहीं, है ना। तो फुल और इम्पटी वाला दो फंक्शन आपको बनाना पड़ेगा। अब पहली बार मुझे एलिमेंट को इंसर्ट करना है तो मैं चेक करूंगा क्या हमारा अरे, आ, आ, हम क्या हमारा अरे फुल तो नहीं है, तो ये बात आएगी कि फुल नहीं है। तो जब पहली बार हम लोग इंसर्ट कर रहे हैं तो फ्रंट या रेयर दोनों सेम है, तो हम मान लीजिए इंसर्ट कर रहे हैं, लेट से यहाँ पर हमने फाइव को इंसर्ट कर दिया। अब जैसे हमने क्योंकि पहली बार इंसर्ट किया है तो हम लोग फ्रंट एंड रेयर दोनों को माइनस वन से बढ़ा के क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, है ना। और हमने जीरो इंडेक्स पर एक एलिमेंट को इंसर्ट कर दिया, तो लेट से मैं यहाँ पर भी इस तरह से जीरो को इंसर्ट कर दिया, तो दोनों जगह मैं इंसर्शन आपको दिखा रहा हूँ। अब आप ध्यान रखना कि जो फ्रंट और रेयर है उसमें जीरो आ चुका है। अब फिर से अगर मान लो आपको इंसर्ट करना है, अच्छा देखिए अगर इसी टाइम पर आपको डिलीट करना है तो डिलीट कैसे करोगे, आप चेक करोगे कि क्या हमारे अरे में एलिमेंट है, हाँ हमारे अरे में एलिमेंट है। फिर जब आप डिलीट कर रहे हो तो आप चेक करोगे कहीं फ्रंट और रेयर बराबर तो नहीं है, क्योंकि अगर फ्रंट और रेयर बराबर हैं, आप उसी एलिमेंट को डिलीट कर रहे हो तो हमारा जो अरे है वो खाली हो जाएगा पूरा पूरा। तो अगर आप इस टाइम पर डिलीशन परफॉर्म कर रहे हो तो क्योंकि फ्रंट और रेयर दोनों बराबर हैं, तो जब आप फाइव को डिलीट कर दोगे तो आपको फिर से फ्रंट एंड रेयर को क्या करना पड़ेगा, माइनस वन सेट करना पड़ेगा, है ना, इस तरह से। तो अभी तो हम लोग डिलीट नहीं करने वाले हैं तो मैं इसको रहने देता हूँ। अब मान लीजिए आपको एक और एलिमेंट इंसर्ट करना है, तो आप कहाँ पर इंसर्ट कर रहे हैं, मान लीजिए आपको फ्रंट में इंसर्ट करना है। अब अगर आपको फ्रंट पे इंसर्ट करना है तो आपका फ्रंट क्या है, अच्छा देखिए आपका फ्रंट अभी यहाँ है, देखिए पॉइंट नहीं कर रहा है, फ्रंट में इसका इंडेक्स है, मैं दिखाने के लिए आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि इस तरह से आप समझिए। ओके, अब अगर आपको फ्रंट पे इंसर्ट करना है, अब इंसर्ट कर रहे हो, अगर इंसर्ट कर रहे हो तो आपको चेक करना पड़ेगा कि क्या हमारा अरे फुल है कि नहीं, तो हमारा अरे फुल नहीं है तो हम इंसर्शन कर सकते हैं। अब क्योंकि आप फ्रंट पे इंसर्ट कर रहे हो तो ये जो हमारा फ्रंट है इसके इस साइड में कोई भी मेमोरी नहीं है, तो आप क्या करोगे कि फ्रंट की वैल्यू जीरो से बढ़ा के सेवन कर दोगे। समझ में बात आई? आपको लास्ट में चले जाना है इस तरह से। देखिए अभी जो फ्रंट है, अब सर्कुलर क्यू में आप समझिए, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, है ना। मान लीजिए कि जो ये वाला है ये हमारा क्या है, फ्रंट है इस तरह से, और ये जो हमारा है ये रेयर है। अब आपको फ्रंट पे अगर इंसर्ट करना है तो आप आगे नहीं जाओगे, इस तरह से आगे नहीं जाओगे, आपको पीछे आना है इस तरह से, है ना, क्योंकि रेयर आगे बढ़ता है, है ना। तो क्या करोगे आप, फ्रंट की वैल्यू क्या कर दोगे, सेवन कर दोगे। फ्रंट की वैल्यू आपने इंक्रीमेंट करके सेवन कर दिया। अब क्योंकि आपने फ्रंट की वैल्यू को सेवन कर दिया तो सेवन इंडेक्स पर आपको इंसर्ट करना है, लेट से सिक्स, तो आपने सिक्स इंसर्ट कर दिया। और यहाँ पर भी मैं बना देता हूँ, यहाँ क्या आ गया, सिक्स आ गया इस तरह से। तो यानी कि जो ये फ्रंट था, ये फ्रंट अभी इसको इस तरह से वो कर रहा है, है ना, और जो ये वाला फ्रंट है ये इसको इस तरह से कर रहा है। अगर मान लीजिए आपको आ, रेयर पे इंसर्ट करना होता तो रेयर पे इंसर्ट करना होता तो रेयर अभी हमारा इसको पॉइंट कर रहा है, तो पहले तो आप चेक करोगे कि हमारा अरे खाली है, हाँ हमारा अरे खाली है, क्योंकि अब हमारा अरे खाली है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग इंसर्ट कर सकते हैं। तो रेयर में आपको इंसर्ट करना है तो रेयर अभी जीरो को पॉइंट कर रहा है, आप चेक करोगे कि रेयर की वैल्यू कहीं सेवन तो नहीं है। अब रेयर की वैल्यू सेवन नहीं है तो रेयर को आप एक से इंक्रीमेंट करोगे, यानी कि जीरो से वन कर दोगे, और वन पर करने के बाद आप यहाँ पर लेट से इस तरह से थ्री को इंसर्ट कर दोगे, यानी कि आपने यहाँ पर क्या किया, थ्री को इंसर्ट कर दिया इस तरह से। और जैसे ही आपने थ्री पर इंसर्ट किया तो जो आपका फ्रंट होगा वो अभी इसको पॉइंट कर रहा है, जो फ्रंट होगा वो इसको पॉइंट कर रहा है, है ना, इस तरह से। अब फिर से अगर मान लीजिए आपको इंसर्ट करना है तो अगर आप फ्रंट पर इंसर्ट कर रहे हैं तो फ्रंट की वैल्यू आपको क्या करना पड़ेगा, सेवन से सिक्स करना पड़ेगा, है ना। आपके फ्रंट की वैल्यू सेवन से सिक्स करना पड़ेगा। इस तरह से आप इंसर्ट करोगे। तो फिर से अगर मान लीजिए अगर आपने सेवन से इसकी वैल्यू सिक्स कर दिया है तो आप यहाँ पर इंसर्ट लेट से फोर कर सकते हो, यहाँ पर इस तरह से फोर चला जाएगा।
है ना। अब अगर आपको रेयर इंसर्ट करना है तो फिर से आप रेयर को इंक्रीमेंट करोगे, है ना। मान लीजिए कि इस टाइम पर आपको डिलीट करना है, मान लीजिए डिलीट करना है। अब डिलीट करना है तो आप फ्रंट से कर सकते हो या तो रेयर से कर सकते हो। तो मान लीजिए अगर आपको रेयर से डिलीट करना है, अब रेयर से डिलीट करना है तो रेयर की वैल्यू आप क्या करोगे, अभी रेयर में क्या है, वन है, तो रेयर की वैल्यू भी क्या है, वन है, और रेयर की वैल्यू अगर वन है तो रेयर को आपको डिक्रीमेंट करना पड़ेगा, है ना। अब डिलीट कर रहे हो तो पहले आपको चेक करना पड़ेगा क्या हमारे अरे में एलिमेंट हैं कि नहीं। अब क्योंकि हमारे अरे में एलिमेंट हैं तो हम उनको डिलीट कर सकते हैं। तो रेयर की वैल्यू आप वन से डिक्रीमेंट करके जीरो कर दोगे और आप इसको क्या कर रहे हो, डिलीट कर रहे हो। तो जो रेयर है, अभी जो रेयर है वो फिर से क्या करेगा, इसको पॉइंट करने लगेगा, है ना। यहाँ पर जो रेयर है अभी ये जीरो पर आ गया, है ना, और जो ये थ्री था ये डिलीट हो गया इस तरह से, है ना। अगर आपको मान लो फ्रंट से डिलीट करना होता, अब क्योंकि आप सिर्फ आपको फ्रंट से डिलीट करना है तो फ्रंट में अभी क्या है, सिक्स है, है ना। तो फ्रंट में अभी सिक्स है तो आप, आप क्या करते, सिक्स वाले एलिमेंट को डिलीट करके फ्रंट को क्या करते, आगे बढ़ा देते, है ना। तो अगर आपको फ्रंट से डिलीट करना है तो आप क्या करते, इसको ऐसे इस तरह से डिलीट कर देते और फ्रंट की वैल्यू क्या कर देते, हाँ, सेवन कर देते, है ना। तो जो फ्रंट है वो इसको पॉइंट करने लगता। इस तरह से आपने इसको डिलीट कर दिया तो जो फ्रंट है वो फिर से यहाँ पर आ जाता, है ना। अच्छा, अब आप ना क्या करिए, आप कुछ आर्टिकल वगैरह पढ़ लीजिए इधर उधर से, है ना। अगर आपको क्लियर नहीं हुआ है हमें लोगों को करना क्या है, तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आप थोड़ा पढ़ लो, ठीक है। तो क्या होता है कि जो ये सर्कुलर अभी जो हमारे पास double Ended queue है, इसको इम्प्लीमेंट करना अरे का यूज करके, सर्कुलर अरे का यूज करके थोड़ा ना टफ हो जाएगा। हालांकि मैं आपको बताने को बता सकता हूं, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है यार। मैं आपको इसको इम्प्लीमेंट करना बताऊंगा डबली लिंक लिस्ट का यूज करके, और आप देखना कि बहुत ही बेस्ट प्रोग्रामिंग हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं, है ना। आप देखना कि किस तरह से हम लोग वहाँ पर प्रोग्रामिंग करेंगे। आप क्या करना कि ये सर्कुलर अरे का यूज करके double Ended queue को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करना। आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर चले जाओ, आप गूगल सर्च कर लो और double ended queue Double ended queue search करो यार, और गीक्स फॉर गीक्स की या कोई भी वेबसाइट आपको यहाँ से मिल जाएगी, आप ओपन करो और यहाँ से आप पढ़ो। तो पढ़ने के बाद ना आप इनको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करो और हर एक सिचुएशन को आपको हैंडल करना है, तभी आप कर पाओगे, है ना। हालांकि अगर आप ज़्यादा अगर रिकमेंड करेंगे, कमेंट सेक्शन में बोलेंगे, तो मैं Double Ended Queue की इम्प्लीमेंटेशन सर्कुलर अरे का यूज़ करके मैं आपको बताऊंगा, और डेफिनेटली बताऊंगा अगर आप लोग कमेंट करोगे तो। ओके, अगले लेक्चर से हम लोग सीखेंगे कि Double Ended Queue को किस तरह से इम्प्लीमेंट करना है डबली लिंक्ड लिस्ट का यूज करके। ओके, तो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा कि क्या होता है, कैसे होता है। हम इसको लोग इम्प्लीमेंट करते हैं सर्कुलर अरे का भी यूज कर करके या तो लिंक्ड लिस्ट का यूज करके। बेस्ट आइडिया यही रहेगा कि आप लिंक्ड लिस्ट का यूज करके इम्प्लीमेंट करो, है ना। क्योंकि अगर देखिए, अगर आप लोग अरे का यूज कर रहे हैं यार तो इसका साइज फिक्स है, और अगर इसका साइज फिक्स है यार तो आप ज़्यादा एलिमेंट्स को ऐड नहीं कर सकोगे, है ना। क्योंकि अगर आप एलिमेंट्स को ऐड करते ही जा रहे हो तो ये फुल हो जाएगा, तो ये बेस्ट मेथड नहीं है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा, and thank you so much, bye bye.